Welcome to our channel Desi Way tips and tricks. So इसमें हम लेके आएंगे आपके लिए बहुत सारे वीडियो जैसे कि cooking, technical tools, unboxing videos and बहुत कुछ like technical guide and travel videos. आज का वीडियो है कुकिंग वीडियो। हम बनाएंगे पानी पूरी। तो चलिए पानी पूरी की रेसिपी देखते हैं। सबसे पहले इंग्रेडिएंट की लिस्ट। तो ये रही हमारी होममेड पानी पूरी। पानी पूरी का नाम सुनते ही मुंह में पानी आ जाता है। देखो तो ऐसी दिखती है बनने के बाद हमारी पानी पूरी। तो चलिए जानते हैं कि पानी पूरी बनाने के लिए क्या-क्या सामग्री लगेंगी। सबसे पहले खट्टा पानी और मीठा पानी के लिए हमने दो प्लेट अलग से बनवा लिए। तो चलिए ये देखते हैं कि खट्टा पानी और मीठा पानी के लिए क्या-क्या सामग्री लगेंगी। तो पहले देखते हैं मीठा पानी। मीठा पानी के लिए खजूर, इमली और गुड़। मैंने 10 से 12 खजूर सीडलेस लिए हैं। और अभी चलते हैं खट्टा पानी की प्लेट की तरफ। ये मिंट लीव्स हैंडफुल, एक चम्मच जीरा, थोड़ा सा हींग, एक चम्मच ब्लैक सॉल्ट ऐड किया है मैंने सादे सॉल्ट में, एक चम्मच पानी पूरी मसाला और एक चम्मच चाट मसाला और थोड़ा कटा हुआ धनिया, मैं that means coriander leaves, और एक ग्रीन चिली ऐड किए। आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं, और थोड़ी इमली। तो इस सारे इंग्रेडिएंट को हमको आ, मिक्सर के बॉल में ट्रांसफ़र करना है और उसकी चटनी बना लेनी। और ये जब चटनी बन जाए तो इसको एक बड़े से बॉल में ट्रांसफ़र करना है और उसमें तीन से आ, दो से तीन ग्लास पानी ऐड करना है ठंडा। अब बनाते हैं मीठा पानी का पेस्ट। ये सारे जो प्लेट में इंग्रेडिएंट्स थे सामग्री, उसका मिक्सर के बॉल में लेके सबका पेस्ट अच्छी तरह से स्मूथ पेस्ट बनाना है और वो एक बॉल में ट्रांसफ़र कर कर देना है और उसको 10 मिनट तक गैस पे लो फ्लेम पे हमको बॉईल करना है। जब ये कलर ऐसा कुछ हो जाए, जब गुड़ का कलर थोड़ा डार्क हो जाए तो उसको हमको फिर बंद करके रख देना है।
दो बड़े बॉइल्ड आलू में हमको ऐड करना है कोरिएंडर लीव्स, उसके बाद ऐड करना है थोड़ा चाट मसाला और उसके बाद ऐड करेंगे हम थोड़ा सा सॉल्ट। तो ये दो बड़े आलू को हमको बॉईल करके स्मैश कर देना है ये तीन चीज़ें डाल के, चाट मसाला, सॉल्ट और कोरिएंडर लीव्स।
ये आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं क्वांटिटी। अभी इसको अच्छे से स्मैश कर देंगे और ये हो गया हमारा आलू का रगड़ा तैयार। अभी इसको साइड में रख देते हैं सेटल होने के लिए। तब तक हम पानी पूरी की पूरियाँ तल लेते हैं। ये एक प्लेट में हमने पानी पूरी की पूरी पापड़ लिए हैं, पूरी मीन्स पापड़। उसको धीमी आंच में हम चार पांच पूरियाँ डालते हुए तल लेंगे कुछ इस वे से। तो ये इतना थोड़ा हल्का ब्राउन होने देना है जिससे पापड़ नरम ना पड़े और क्रंची हो जाए। तो इसको हमको ब्राउन होने तक के प्रॉपर तल लेना है। ऐसे ही अब हम सारे पापड़ एक बाय वन बाय वन इसको तल लेंगे। उसके बाद ये हमारा पानी पूरी का गोलगप्पे या पानी पूरी रेडी हो जाएंगे। तो देखिए ये पूरा ब्राउन होना चाहिए पापड़, कुछ इस तरह के। ये तल के ऐसे दिखते हैं। तो चलो अब हमारी पानी पूरी तैयार हो गई है। ये बनने के बाद सारा इन आ, कुछ ऐसे दिखते हैं। ये हमारे गोलगप्पे, ये आलू का रगड़ा, ऑनियंस और कोरिएंडर लीव्स कट किए हुए जो फाइनली चॉप्ड किए हुए, ये मीठा पानी, ये तीखा पानी और ये गोलगप्पे। तो चलिए इसका स्वाद लेते हैं और आप भी ट्राई कीजिए। I hope आपको ये रेसिपी, ये वीडियो पसंद आया है। अगर पसंद आया है तो प्लीज़ मेरे चैनल के लिए एक लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना मत भूलिएगा। Thank you very much. तो चलिए चलिए ऐसी ही आसान रेसिपी के साथ मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।
तो चलिए।
Thank you.
Hit the like button and do subscribe and please press the bell icon for further notification. Thank you.